lalu yadav को लगता है कि बिहार में यादवों का जो नेतृत्व है वो लालू परिवार के पास ही रहना चाहिए। बिना किसी वादा के अचानक अपनी पार्टी का क्यों विलय कर देंगे कांग्रेस में? लेकिन lalu yadav ने pappu yadav का सारा खेल खराब कर दिया। वो भले सामाजिक न्याय की बात करते हों लेकिन पारिवारिक न्याय से बाहर नहीं निकल पाते हैं। लेकिन ये गठबंधन धर्म का lalu yadav ने निर्वाह नहीं किया है, मैं तो यही कहूँगा।
देखिए, आज चर्चा करेंगे pappu yadav की। Purnia से pappu yadav निर्दलीय अब नामकरण कर चुके हैं। बता दें, pappu yadav कुछ दिनों पहले अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस में कर दिए थे। चर्चा ये थी कि Purnia से कांग्रेस जो है उनको टिकट देगी, लेकिन राजद ने वहां सर वहां से बीमा भारती को टिकट दिया और अब जो है pappu yadav कहीं ना कहीं गठबंधन धर्म का पालन नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वो निर्दलीय अब वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। हालांकि कांग्रेस के वो सदस्य हो गए हैं। इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ पूर्व Ex Ips Amitabh das हैं। कैसे देखते हैं सर, pappu yadav ने तो बगावत कर दी।
हाँ, कोई रास्ता नहीं बचा था pappu yadav के पास बगावत के सिवाय, क्योंकि देखिए दर्शकों को पता ही होगा, pappu yadav की अलग पार्टी हुआ करती थी, छोटी पार्टी ही थी, अलग पार्टी थी, जाप जिसको कहते थे, जन अधिकार पार्टी।
हाँ। हम्म। हाँ।
और जाप में रहते हुए, इसके अध्यक्ष रहते हुए कई साल से वो Purnia में मेहनत कर रहे थे। उनका एक अभियान भी था, प्रणाम Purnia अभियान करके।
जी।
और कुछ महीने पहले उनकी एक बहुत बड़ी रैली भी Purnia में हुई थी, सफल रैली हुई थी, प्रणाम Purnia रैली करके।
जी।
और pappu yadav के बारे में ये भी दर्शकों को पता होगा कि उनकी जो पत्नी है रंजीत रंजन, वो कांग्रेस की राज्यसभा एमपी है छत्तीसगढ़ से, और प्रियंका गांधी, राहुल गांधी के काफ़ी करीबियों में मानी जाती है रंजीत रंजन को। तो अभी एक दो महीने पहले ऐसा हुआ कि pappu yadav की पार्टी का विलय कांग्रेस में हो गया और pappu yadav तो कांग्रेस में गए ही, और साथ ही साथ जो उनके बेटे हैं सार्थक रंजन, जो अच्छे क्रिकेटर भी हैं, सार्थक रंजन भी चले गए कांग्रेस में। और उस समय ये लगा था कि कांग्रेस आला कमान से pappu yadav को ये मतलब वादा किया गया है कि Purnia की सीट उनके हिस्से में जाएगी। तो ऐसे भी कॉमन सेंस से लगता है कि बिना किसी वादा के अचानक अपनी पार्टी का क्यों विलय कर देंगे कांग्रेस में। लेकिन lalu yadav ने pappu yadav का सारा खेल खराब कर दिया और lalu yadav ने जो रुपौली की जदयू विधायक हैं बीमा भारती, जिनका पति एक खूंखार अपराधी है अवधेश मंडल, बीमा भारती को लाया राजद में और फिर रातों रात उसको उनको ये पीले रंग का लिफाफा जो आजकल lalu yadav बांट रहे हैं पार्टी सिंबल का, वो लालटेन छाप उनको पकड़ा के भेज दिया। आखिर इन राजद और कांग्रेस दोनों का गठबंधन है तो Purnia से तो किसी एक ही का रहेगा।
हम्म।
अब जब राजद की प्रत्याशी भी रहेगी तो pappu yadav ने नामांकन तो कर दिया है, लेकिन अब इस बात की भी संभावना प्रबल है कि हो सकता है कांग्रेस उनको पार्टी से निकाल दे, उनके खिलाफ अनुशासन की कार्रवाई हो जाए।
हम्म।
तो आज की तारीख में देखिए Purnia का जो संघर्ष है वो काफ़ी रोचक हो गया है। एक तरह से त्रिकोणीय मुकाबला हम कह सकते हैं। एक तरफ संतोष कुशवाहा हैं जो जदयू के हैं मौजूदा सांसद, एक तरफ बीमा भारती हैं जो राजद की हैं, और एक तरफ pappu yadav जो मुझे लगता है निर्दलीय ही लड़ेंगे, कांग्रेस का सिंबल मिलने वाला नहीं है।
जी। जी।
लेकिन इस त्रिकोणीय संघर्ष में भी जो मेरी समझ है, जो मुझे लग रहा है कि pappu yadav का पलड़ा ही भारी है।
अच्छा सर, यार, कांग्रेस में नए नए लोग जुड़ रहे हैं, अजय निषाद जुड़े हैं और आज महेश्वर हजारी के पुत्र जो है सन्नी हजारी, इन्होंने कांग्रेस की सदस्यता ली है। ये भी चर्चा है कि सन्नी हजारी को समस्तीपुर से वहाँ से उम्मीदवार बनाया जाएगा शांभवी चौधरी के विरोध में। लेकिन कहा जाए तो जिस तरीके से नए लोग जुड़ रहे हैं उनको टिकट दिया जा रहा है। pappu yadav काफ़ी पुराने नेता हैं, वो जुड़े लेकिन उनको टिकट नहीं मिला।
नहीं नहीं, ये तो देखिए, अब मैं कहूँगा तो इसमें तो pappu yadav के साथ मैं तो अन्याय मानता हूँ और lalu yadav इसके लिए खास रूप से दोषी हैं।
हाँ। जी।
मुझे जो लगता है lalu yadav का, यदि मैं ये करूँ मतलब मनोविज्ञान बताऊं दर्शकों को, तो lalu yadav में एक तरह की असुरक्षा की भावना है pappu yadav को लेके।
हम्म।
lalu yadav को लगता है कि बिहार में यादवों का जो नेतृत्व है वो लालू परिवार के पास ही रहना चाहिए। मतलब, मतलब या तो lalu yadav नेतृत्व करें बिहार में यादवों का और यदि उनके उत्तराधिकारी बने तो वो तेजस्वी यादव बने।
अच्छा।
lalu yadav अपने, उनकी एक कमजोरी है परिवार, वो भले सामाजिक न्याय की बात करते हों लेकिन पारिवारिक न्याय से बाहर नहीं निकल पाते हैं। तो उनमें एक असुरक्षा की भावना आ गई है कि अगर pappu yadav बन जाते हैं Purnia से एमपी तो हो सकता है तेजस्वी यादव के लिए एक चुनौती पैदा हो जाए यादवों के नेतृत्व के लिए। pappu yadav तेजस्वी से
ये ये भी कहा गया था कांग्रेस में pappu yadav जा रहे हैं तो यादव समाज जो है कहीं कांग्रेस की तरफ मूव ना कर जाए।
उसमें तो कोई दिक्कत नहीं शायद लालू को होती, क्योंकि महागठबंधन में दोनों हैं, जहाँ से कांग्रेस के प्रत्याशी हैं वहाँ तो राजद का प्रत्याशी नहीं रहता। देखिए यही इसी वजह से आपने देखा कि बेगूसराय से कन्हैया कुमार का भी पता साफ करवाया है lalu yadav ने। कन्हैया कुमार यादव नहीं है, भूमिहार हैं, लेकिन वो युवा हैं और उसमें lalu yadav को ये लगता है कि कहीं तेजस्वी जो युवा नेता के रूप में एक चेहरा बने हैं, कहीं कन्हैया कुमार उनके प्रति ना चुनौती बन जाए। इसलिए आनंद फानन में बेगूसराय को सीपीआई के अवधेश राय को भेज के खड़ा कर दिया गया, जबकि अवधेश राय कोई बहुत बड़े नेता नहीं है, जबकि कन्हैया कुमार की पूरे राष्ट्रीय स्तर पर पहचान है। जेएनयू छात्र संघ के अध्यक्ष थे, अभी उन्होंने राहुल गांधी के साथ भारत जोड़ो यात्रा में पूरा मतलब कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा की, बहुत अच्छे वक्ता हैं, एक बौद्धिक व्यक्ति हैं और युवा तो खैर हैं ही हैं, लेकिन उनसे भी lalu yadav को तो दो pappu yadav और कन्हैया कुमार, इन दोनों से मुझे लगता है जैसे कि lalu yadav कहीं हड़कते हों, जिसको बिहार की बोली में कहेंगे हड़कना कहा जाएगा, और इन दोनों को थोड़ा वो लंगड़ी मारने में विश्वास करते हैं। लेकिन ये गठबंधन धर्म का lalu yadav ने निर्वाह नहीं किया है, मैं तो यही कहूँगा।
चलिए, pappu yadav को टिकट नहीं मिला और lalu yadav ने गठबंधन धर्म का पालन नहीं किया है। कहीं ना कहीं lalu yadav को ये चिंता थी कि pappu yadav जो अगर उनको टिकट देते हैं और Purnia से वो सांसद बनते हैं तो तेजस्वी यादव के लिए काफ़ी मुसीबत साबित हो जाएगी। सर, तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें deswanews के साथ।